कई बार मन ये कहता है कि इस कार्य की ओर थोड़ी सी देर और रुकते हैं, यहाँ एक अलग तरीके का आनंद है, तो वहीं कर्म से दूर हट जाते हैं। खुद को हम वहीं से एक टारगेट देते हैं कि भले ही थोड़ा सा डिले हो गया कोई बात नहीं, रात को थोड़ा सा ज़्यादा जग लेंगे, ऑफिस के अंदर थोड़ी देर और रुक जाएंगे, इस कार्य को पूरा कर ही लेंगे। किंतु आज जो ऑफिस के कलीग्स शामिल हो रखे हैं थोड़ा सा वक्त यहाँ पर बिताते हैं। कोई दोस्त किसी फैसिनेशन के साथ में चल रहे हैं, किंतु हमारे सामने हमारी शिक्षा है, हमारा कर्म है, हम वहाँ से भी उचाट होते हैं और कहते हैं कि थोड़ी देर यहाँ रुका जाए, ये फैसिनेशन है। कई बार शौक को पूरा कर लेते हैं, शौक कब आदत में बदल जाते हैं और आदत कब मजबूरियों के अंदर जीवन के सामने आने लगती है मालूम ही नहीं चलता। वही मन फिर से आत्मग्लानि के भाव से भी गुजरता है। अगर उन कलीग्स के साथ में वो समय नहीं बिताया होता तो बहुत बेहतर होता। आज हम रात तक जग रहे हैं, कल प्रेजेंटेशन देना है, परेशानियां सब कुछ सर के ऊपर खड़ी है, और वहीं किसी आदत के साथ में जुड़ा हुआ व्यक्ति भी उस पहले दिन को कोसता है जब ऐसी स्थितियों के साथ में वो जुड़ता चला गया था और जीवन को दिग्भ्रमित करता चला गया था। ये सारी ही मानसिक वेदनाएं मन के भीतर आती है। हम कई बार ये भी देखते हैं कि रात को खुद से वादा करते हैं कि अगले दिन सुबह बिल्कुल टाइमलाइन बेस के ऊपर कामकाज की शुरुआत करेंगे, अनुशासन के साथ में रूटीन को फॉलो करेंगे, किंतु सुबह होती है, स्नूज मोड के साथ में हम चलने लगते हैं, दो से ढाई घंटे अपने उठने के अंदर देरी करते चले जाते हैं। वहीं से मन खुद को कोसता है और अगले दिन के लिए संकल्पित होता है, आज का दिन गया कोई बात नहीं, कल फिर से इसी समय मैं उठने का प्रयास करूंगा और सफल होकर भी दिखाऊंगा। मन में ये भाव बारंबार आते हैं, किंतु कृत संकल्पित होने वाली स्थितियां कर्म के साथ में जुड़ नहीं पाती। इसी वजह से आप देखें कि सूर्य देवता की जो उपासना है वो अनुशासन के साथ में जुड़ी हुई है। जब भी व्यक्ति अनुशासन को जीवन के अंदर लेकर चलेगा, मन को नियंत्रित करता चला जाएगा। और वहीं चंद्र उपासना, चंद्रमा पूरे तरीके से मन के ऊपर अलग तरीके का नियंत्रण देने वाले होते हैं। जब अनुशासन का गुण मौजूद है तो आप देखिएगा कि मन पर वैसे ही नियंत्रण आने लग गया, किंतु जब भी हमने अपने जीवन में धैर्य की कल्पना नहीं की और धैर्य का बीज नहीं बोया, तो वहीं से हम बारंबार फैसिनेशन के साथ में जुड़ते हैं, एक काम को कल के ऊपर टालते चले जाते हैं और मन अव्यवस्थित होता चला जाता है। जब मन अव्यवस्थित है तो कर्म व्यवस्थित कैसे हो सकता है, सोच एक अनुशासन के साथ में कैसे चल सकती है। और हमने जो अपने लिए सफलता की महत्वाकांक्षाएं सामने रख रखी है वहां तक पहुंचेंगे कैसे? तो इसी वजह से चंद्रमा की उपासना, जो कि द्वितीय प्रकाश ग्रह है, धैर्य जुड़ता चला जाता है और सूर्यदेव के साथ में अनुशासन जुड़ता है। हम यदि डिस्ट्रैक्शन से आजाद होकर जीवन देखना चाहते हैं तो इन दोनों ही प्रत्यक्ष प्रकाश ग्रहों की उपासना निरंतर करते चले जाना चाहिए। हम भी यहाँ एकादशी 25 नवंबर 2020 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। कार्तिक मास शुक्ल पक्ष चल रहा है, तुलसी विवाह भी इस दिन संपन्न किया जाता है।
तो वहीं पर आज के इस दिवस विशेष में उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र की स्थितियां रहने वाली है। चंद्रमा पूरे ही दिन मीन राशि स्थान में गतिमान रहने वाले रहेंगे। शुरुआत करते हैं हम मेष राशि के साथ। व्यापारिक जीवन में भाग दौड़ बनी रहेगी, किंतु आपके लिए खर्चों में जो एक तरह से परेशानियां थी वहां नियंत्रण लगेगा। विदेश संबंधी कार्यों में वृद्धि के संपूर्ण संकेत आपके लिए यहां बने रहेंगे। संतान पक्ष के साथ जुड़ाव बढ़ने वाला है। स्वास्थ्य में जो चिंताएं बनी हुई थी वो भी अब धीरे धीरे कम होंगी। गृहस्थ जीवन को यहाँ मोटिवेट करते हुए चलिएगा। शिक्षा संबंधी स्थितियों में डिस्ट्रैक्शंस आपको सताने वाले हो सकते हैं, ये भी एक प्रमुख आधार यहाँ पर नजर आता है। तो वहीं वाणी संबंधित कार्यों में धैर्य स्थापित करके चलने का प्रयास आपको करना चाहिए। नौकरी पेशा जीवन में कोई भी नया ऑफर यदि इस दिवस के अंदर आ रहा है तब भी आप स्वीकार करने से पहले थोड़ा सा धैर्यवान रहकर जरूर चलिएगा। माता और पिता के साथ संबंधों में सुधार आएगा। तो वहीं यात्राएं यदि टाली जाती हैं तो ज़्यादा बेहतर है आपके लिए। क्रिएटिव फील्ड के साथ में जुड़े हुए जातकों के लिए ये दिन ऑफर्स तो लेकर आएगा, किंतु थोड़ा सा चूज करने वाली अप्रोच के साथ में भी आप ज़रूर चलिएगा। इसी समय तकनीक और प्रबंधन संबंधी किसी भी कार्य क्षेत्र के साथ में आपका जुड़ाव रहा है। मानसिक दबाव आपको घेरे रहेगा, किंतु उससे बहुत ज़्यादा विचलित होने की आवश्यकताएं आपको नहीं है। ये आने जाने वाली स्थितियां हैं जो कि जीवन भर चलती रहती हैं। वहीं वृषभ राशि, सर्वप्रथम यहां पर आपके लिए शेयर मार्केट संबंधी कामकाज लाभ को लेकर आने वाले रहेंगे। कला संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में उन्नति के मार्ग पूर्णतया प्रशस्त हैं। आप डिस्ट्रैक्शन के साथ में जो चलायमान थे शिक्षा संबंधी अंतराल में, वो जब दूर हुए और साथ ही साथ में आप किसी कामकाज के नएपन के साथ में शुरुआत करना चाहते हैं, मन के संशय हटे तो स्पष्टता के संकेत सामने आने लगते हैं। ये प्रवृत्तियां यहां पर रहेंगी। वहीं यात्राएं आपको लाभ देने वाली हो सकती हैं। स्वास्थ्य संबंधी स्तर पर रक्त संबंधी विकार आपको परेशान कर सकते हैं, सावधान रहिएगा। और वहीं रिसर्च एनालिसिस संबंधी कामकाज में ये दिन आपके लिए अच्छा खासा स्तर लेकर आ रहा है, जिसको पॉजिटिव कहा जा सकता है। लेखन संबंधी विधाओं के साथ में जुड़ा हुआ व्यक्ति विशेष अटमोस्ट कॉन्फिडेंट अप्रोच के साथ में चलने वाला रहेगा और विजय का आधार आपके लिए उस कार्य में बनता चला जाएगा। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी नहीं है, तो स्वभाव के अंदर जो आपके लिए कहीं न कहीं रूखापन बना हुआ था वो भी अब दूर होगा। लोगों से आप जुड़ते चले जाएंगे। भूमि संबंधित कार्य के अंदर यहाँ पर आपके लिए संकेतों की स्पष्टता बहुत अच्छे से जीवन को एक नव आधार देती चली जा रही है।
वहीं मिथुन राशि की यदि मैं चर्चा करूं तो सर्वप्रथम आप देखिएगा कि आजीविका का कोई भी नया आधार आप विकसित करके चलना चाहते हैं, तब भी ये जानना आवश्यक है यहां पर कि हम किस तरह से किसी व्यक्ति विशेष के साथ में जुड़ना चाह रहे हैं या फिर खुद के साथ में ही कुछ एड ऑन करना चाह रहे हैं या पूरी ही सीक्वेंस को चेंज करना चाह रहे हैं। ये सारी ही कैलकुलेशंस अपने साथ में लेकर आप जरूर चलें। और वहीं पर जो सोच में अस्थिरता बनी हुई थी वहां स्थिरता आने लगेगी। यहाँ जो आपके साथ में जुड़े हुए लोग थे, अगर उनके ऊपर आपको संशय है, एक बार उनसे बातचीत जरूर करनी चाहिए। कामकाजी जीवन के अंदर कहीं पर भी लीकेज बना हुआ था और वो आपकी सोच को बारंबार परेशान कर रहा था, तो उस व्यक्ति विशेष को भी किस तरह से साइडलाइन किया जा सकता है या फिर कोई और कार्य उसको कैसे थमाया जा सकता है जिससे नुकसान भी नहीं हो, उस व्यक्ति को संकेत भी मिल जाए, ऐसी प्रवृत्तियों के बारे में सोचना होगा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी संबंधी कामकाज के अंदर यहाँ आपके लिए नयापन बना रहेगा, दुविधाएं दूर दूर तक भी नहीं है। क्षमताओं के आकलन में आप गलती करने वाले नहीं रहें। भटकाव जो दूसरे लोगों के जीवन के अंदर बने रहते हैं और हमको भी प्रभावित करने वाले होते हैं, उनको आप मोटिवेट जरूर करते चले जाइएगा। ये भी आपसे यहाँ नम्र निवेदन है। वहीं गृहस्थ जीवन के स्वास्थ्य का भी पूर्णकालिक तौर के ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए। विदेश संबंधी कार्यों के अंदर कोई व्यक्ति विशेष आपको जोड़ना चाहता है तो ये बात स्पष्ट तौर पर समझकर चलिएगा कि उसका मंतव्य क्या है, उसी आधार पर ऐसी प्रवृत्तियों को देखना चाहिए। वहीं कर्क राशि, सर्वप्रथम यहां भाग्य का पूर्णकालिक सहयोग आपके लिए बना हुआ है। नौकरी पेशा जीवन में कोई भी ऑफर आप एक्सेप्ट करके चलना चाहते हैं, उस आधार पर भी आप बढ़ने वाले हो सकते हैं। फाइनेंशियल गेन बने रहेंगे। व्यापारिक जीवन के अंदर जो विवाद बारंबार आपको सता रहे थे, वहां रिलीफ मिल सकती है। जिन लोगों के द्वारा निराशाएं हमारे जीवन के अंदर लगातार फैलाई जा रही थी, आज वो भी दूर होते चले जाएंगे। आप एक आशावादी तौर के ऊपर अपने जीवन को देखने वाले होंगे। वहीं पर जो हम अभी तक अपने ससुराल पक्ष की ओर से या मित्रों के साथ किसी संबंध की वजह से परेशान थे, ऐसे क्षेत्रों के अंदर जो परोक्ष तौर के ऊपर हमको प्रभावित करते हैं, वहां पर भी आपके लिए रिलीफ मिल सकती है। यहां पर जो यात्राएं हैं वो सर्वाधिक तौर के ऊपर आपको बेनिफिट देने वाली रहेंगी। और इसके साथ में ही चलता हुआ व्यक्ति विशेष यदि स्पष्टता के साथ में अपनी वाणी के साथ में बातचीत को अगले व्यक्ति के सामने रखता है, तब भी विजय का मूल मंत्र यहाँ आपके लिए स्थापित रहने वाला है।
ऋण संबंधी गतिविधियां जो लंबे समय से कर्क राशि के जातकों को परेशान कर रही थी, वहां पर भी सॉल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच है, किंतु वाणी में स्पष्टता यहां पर भी आप रखिएगा। और वहीं जो संतान पक्ष को व्यापार में जोड़ना होता है उस लिहाजा आप प्लानिंग को आगे बढ़ा सकते हैं। मानसिक सुख कर्म के साथ में जुड़ा हुआ है और वहीं भावनात्मक तौर के ऊपर कोई भी ऐसा गलत निर्णय आप नहीं लें जो लॉन्गर टर्म के अप्रोच में हमारे जीवन को प्रभावित करने वाला हो। इस बात को भी आप संकेत के रूप में पहचान कर जरूर चलने वाले रहें। सिंह राशि, सर्वप्रथम नए कामकाज की शुरुआत से आज आपको यहां पर बचना चाहिए। सूर्य उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत कीजिएगा। मेटल संबंधी कामकाज में वृद्धि है। ट्रांसपोर्टेशन, लॉजिस्टिक्स और वहीं पर जो भी कार्य विशेष क्षेत्र सीजनल बिजनेस के साथ जुड़े होते हैं वहां आपको त्वरित गति के साथ में कोई भी निर्णय लेना पड़ रहा है, थोड़ा सा रुक कर ऐसी और आप चलिएगा। कुटुंबी जनों के साथ में जहां पर तकरार बढ़ी हुई थी, प्रयास करना चाहिए कि वहां नियंत्रण स्थापित होता चला जाए। बुजुर्ग जनों की सेवा करना और उनके अनुभवों को जीवन में उतारना भी आज का एक प्रमुख मंतव्य आपके लिए रहे। एकाग्रता और वहीं पर मन के साथ में जुड़ा हुआ एकांत आज कहीं ना कहीं आपकी फ्रस्ट्रेशन को दूर करने में मददगार सिद्ध होगा। व्यापारिक साझेदारियों के अंदर बड़े निर्णय लेने से बचना चाहिए और जो शिक्षा संबंधी स्थितियों के साथ में रिश्ते जुड़े हैं, शिक्षा कितनी महत्वपूर्ण है, रिश्ते कितने महत्वपूर्ण है और उसके साथ में जीवन किस ओर आगे जाकर गतिमान हो सकता है, ये सारी ही गणनाएं आपको अपने भीतर निक्षेपित करके जरूर चलना चाहिए। आप फिर से शिक्षा संबंधी अंतराल में सक्रिय होना चाहते हैं, एजुकेशन को छोड़ चुके थे या फिर पूर्ण कर चुके थे, नौकरी पेशा जीवन की ओर बढ़ चुके, अब फिर से आवश्यकता है कि खुद को अपडेट किया जाए। ऐसे निर्णय की प्लानिंग आज आप करते हुए चलें जहां पर फाइनेंशियल कैलकुलेशंस भी साथ में बनी रहे। गृहस्थ जीवन के साथ जुड़ी हुई महिलाओं के लिए आज संघर्ष बने रहेंगे, यानी कि संतान पक्ष और जो पति पक्ष के साथ में जो स्थितियां होती है या फिर उनके बीच में जो कम्युनिकेशन गैप होते हैं, कई बार एक ब्रिज का काम करना होता है वहां पर गृहस्थ के साथ में जुड़ी हुई महिला को, वो भूमिका आप निभाएंगे, किंतु यश और मान की प्राप्ति उस आधार पर होती हुई नजर नहीं आ रही है। ये भी एक संकेत स्पष्ट तौर पर यहां मौजूद है। कन्या राशि, सर्वप्रथम व्यापारिक जीवन के भीतर यह दिवस आपके लिए कॉन्फिडेंस को देने वाला होगा। कोई भी बड़ा निर्णय आप लेना चाहते हैं उस और गमनशील हो सकते हैं। व्यापारिक जीवन में विदेश संबंधी गतिविधियों के साथ में आप जुड़ना चाहते हैं, किस व्यक्ति के साथ में चल रहे हैं उसकी पृष्ठभूमि को भी जरूर स्पष्ट तौर के ऊपर आंकना चाहिए आपको।
धनागमन यहाँ पर बढ़ता चला जाएगा। फ्लेक्सिबिलिटी को अपने साथ में आप बनाकर चलिएगा और वहीं लिखित तौर के ऊपर अपने दिवस की प्लानिंग आपको जरूर करनी चाहिए, जिससे कौन सी टास्क कब पूर्ण करनी है और हम कहां-कहां एक लैक अप्रोच में रह रहे हैं, ये सब कुछ संध्या समय अंतराल में हमारे लिए क्लियर रहे, ये जानना आवश्यक है आपके लिए। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ में आप जुड़े हुए हैं, मैनेजमेंट संबंधी कामकाज के साथ में आपका हस्तक्षेप रहा है। इन दोनों ही क्षेत्र विशेष के अंदर जो आपने अनुभव हासिल किए हैं वो एक चमक नएपन के साथ में आपको देने वाले रहेंगे। फिर से शिक्षा की ओर आप जाना चाहते हैं और आप अभी तक नौकरी पेशा जीवन से इतर हटकर व्यापार की ओर भी सोचना चाहते हैं। देखिए, जॉब में है भले ही बिजनेस की ओर सोचें या फिर शिक्षा की ओर सोचें, ये समय का जो प्रवाह है स्पष्ट तौर के ऊपर आपको एक नयापन देने वाला होगा। जोखिम लेने की क्षमताएं बहुत अच्छे से भीतर तक मौजूद है, इसी वजह से एक सपोर्टिव फ्रेम आपके लिए बना रहेगा। जो लोग नौकरी पेशा जीवन में अभी तक आपको सहयोग नहीं कर रहे थे, आकस्मिक तौर के ऊपर वो भी आपकी सराहना करते हुए नजर आएंगे। जब भी व्यक्ति को प्रशंसा मिलती है तो वो दिन उसके लिए यादगार बन जाता है। यह दिवस ऐसे ही कुछ संकेत आपके लिए दे रहा है। तो वहीं कन्या राशि के जातकों से एक और निवेदन करूंगा कि आप यदि कमीशनिंग संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में हस्तक्षेप रखने वाले व्यक्ति हैं, यहां निर्णायक तौर के ऊपर आपके सामने कुछ सौदे आ सकते हैं जिनको जीवन के अंदर समझकर चलना आपके लिए जरूरी है और वहीं से फायदे मिलते चले जाएंगे। ये भी एक स्पष्ट स्थिति है। तुला राशि, सर्वप्रथम यहां आप देखिए कि जो सोच में रुग्णता पनपी हुई होती है उससे आप दूर रहने का प्रयास जरूर कीजिएगा। और वहीं दूसरे आधार पर यह भी समझना होगा कि जो सेल्फ डाउट बारंबार परेशान कर रहे थे, हम ये प्रयास करें कि उनको हटाएं। क्या है, अधिक से अधिक असफलता ही मिलेगी, किंतु प्रयास तो करें। उस प्रयास के अंदर की जो ताकत है वो कर्म है, वो भीतर की ऊर्जा है, और उसी को हमने निस्तेज कर दिया अपने संशय के साथ में, तो व्यक्ति पहुंचने से पहले ही हार जाता है, व्यक्ति कर्म करने से पहले ही हथियार डाल देता है। ऐसी प्रवृत्तियों से आपको बचकर चलने का प्रयास करना चाहिए। और वहीं एक और निवेदन मैं यहां आपसे करना चाहूंगा कि जो खर्चे आपको परेशान कर रहे थे आज उसमें और बढ़ोतरी हो सकती है, तो इसी वजह से थोड़ा सा नियंत्रण का प्रयास आप जरूर कीजिएगा। जहां पर भी लोग आपको किसी न किसी कॉन्स्पिरेसी के साथ में लेकर चलने का प्रयास कर रहे थे, वहां से भी एक दूरी आपको जरूर बनाकर रखनी चाहिए। कोई भी ऐसा व्यक्ति आपकी सोच के अंदर एक तरह से पेनिट्रेट करने का प्रयास कर रहा है और आपको वहीं से परेशान करके कॉन्स्पिरेसी की तरफ लेकर जा रहा है, तब भी प्रयास कीजिएगा कि हम खुद की स्थितियों को स्पष्ट करके चलें, हमको कहां जाना है, किस तरह से कार्य करना है, कौन सा व्यक्ति पहले भी हमको धोखा दे चुका है, ये सब कुछ अपने मन के भीतर स्पष्ट रहे तो ज्यादा बेहतरी बनी रहेगी।
ऋण संबंधी स्थितियां जो परेशान कर रही थी वहां पर संध्या समय अंतराल समाधान आपके लिए लेकर आ सकता है। वृश्चिक राशि के लिए यह समय व्यापारिक श्रेष्ठताओं को लेकर आ रहा है, तो वहीं पर शेयर मार्केट संबंधी निवेश भी आपके लिए बेहतर बने रहेंगे। नौकरी पेशा जीवन में जो दुविधाएं बनी हुई थी वहां से आज आपकी दूरी बढ़ेगी और आप सरलता की ओर जाते हुए नजर आएंगे। यहीं संतान पक्ष के साथ में जुड़ाव बढ़ रहा है, तो साथ में ही भाग्य का सहयोग पूर्णतया आपके लिए विकसित होता हुआ भी नजर आएगा। रिसर्च एनालिसिस संबंधी कामकाज में, डेटा साइंसेस संबंधी काम में या फिर तकनीकी क्षेत्र विशेष में जहां बहुत कम लोगों ने अपनी शिक्षा ग्रहण की है, आप ऐसे क्षेत्रों के अंदर सफलता अर्जित करने वाले रहेंगे और वो भी आकस्मिक तौर के ऊपर आती हुई सफलता यहाँ पर रहेंगी। महत्वाकांक्षाओं के ऊपर नियंत्रण स्थापित करके चलें। वाणी संबंधित कामकाज में मुखर होकर आपको रहना चाहिए। कुटुंबीजनों के साथ में कोई भी विवाद चल रहा था वहां पर भी समाधान की स्थितियां आपके सम्मुख रहने वाली है। इसी समय अंतराल के अंदर अनिद्रा जनित रोग आपको परेशान कर सकता है, इसी वजह से मानसिक थकान के साथ में शारीरिक थकान भी आवश्यक है। ऐसे किसी कार्य की ओर खुद को जरूर आप संलग्न करते चले जाएं। वहीं धनु राशि, इस दिवस विशेष के अंदर भूमि संबंधित कामकाज में कोई भी निर्णायक सौदा आपको करने से बचना चाहिए, ये एक प्रमुख निवेदन है। फ्लेक्सिबिलिटी को बनाकर रखिएगा। कोई भी व्यक्ति आपको कामकाजी जीवन के अंदर अनड्यू प्रेशर के साथ में लेकर चल रहा है और उसकी मंशा यही है कि आपको थकाया जाए, फ्रस्ट्रेट किया जाए, आप रिएक्टिव होकर कुछ कहें, वहां से आपको सावधान रहना है। कर्मशीलता बहुत अच्छे से है, लोगों के डिस्ट्रैक्शन में नहीं आकर अपने कामकाज की ओर आपको चलने का प्रयास करना होगा। प्रबंधन संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में आपका जीवन का महत्वपूर्ण हस्तक्षेप है, तब भी इस बात को आप स्मृतियों में रख कर चलने का प्रयास कीजिएगा कि हम यहाँ पर धैर्य के साथ में चलें। जो जीवन के परामर्शदाता हैं उन सभी से चर्चाएं करते हुए ही आगे बढ़ना चाहिए। तीव्रगामी होने से सावधान रहते हैं तो आप ज्यादा बेहतरी यहाँ पर खुद के लिए प्राप्त करने वाले होंगे। वहीं मकर राशि, सर्वप्रथम आप देखिएगा कि जो जीवन के अंदर पराक्रम होता है वो आपके लिए बढ़ने वाला होगा और वहीं भाग्य का आकस्मिक तौर के ऊपर सहयोग रहेगा। नौकरी पेशा जीवन के साथ में चलता हुआ व्यक्ति यात्राओं में सुलभ संयोग खोज पाएगा। जो चिंताएं दूसरे लोगों के द्वारा जीवन में जबरदस्ती पिरोई जा रही थी उससे भी आप दूरी बनाकर चलने का प्रयास करें।
मेटल संबंधी कामकाज, कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट या फिर लॉजिस्टिक संबंधी कोई भी कार्य क्षेत्र हो गया, वहां किसी नएपन के साथ में आप चलना चाहते हैं तब भी ये समय संभावित तौर के ऊपर बेहतर है। गृहस्थ जीवन के साथ में भी आपका जो जुड़ाव है वो बढ़ेगा। उनके कार्य क्षेत्र में क्या परेशानियां चल रही है, हम समाधान की ओर उनको कैसे लेकर जा सकते हैं, ये भी स्पष्ट तौर पर अपने मन के भीतर स्पष्ट करके आपको चलना चाहिए। मकर राशि के जातकों को चाहिए कि दशरथ कृत शनि स्तोत्रम का वाचन और श्रवण सुबह सुबह जरूर करने वाले हों। वहीं थ्रोट इन्फेक्शन संबंधी परेशानियां थोड़ा सा ज्यादा आपको परेशान करने वाली हो सकती हैं। कुंभ राशि, यहां आप देखें कि धनागमन के अंदर वृद्धि होगी और वहीं पर जो कार्य अटके हुए थे पहले तो वो ज्यादा डराएंगे, उसके बाद में संध्या समय अंतराल तक पूर्णता की ओर भी जाने का कार्य कर सकते हैं। आध्यात्मिक चिंतन बहुत अच्छे से विकसित हो रहा है। अनुभव कई बार स्पिरिचुअल प्रोग्रेस को जीवन में रखने वाले होते हैं। ये नव आधार यहां आपके लिए मौजूद रहेगा और वहीं पर जो स्मरण योग्य बातें होती है दैनिक जीवन के अंदर के इस काम को इस समय करना है, ये सब कुछ लिखित रूप में आपके साथ में जरूर रहने वाला हो। किसी भी व्यक्ति के साथ में आप वर्बल कमिटमेंट करने की ओर जा रहे हैं, एक से दो बार आप गौर कीजिएगा अपने ही शब्दों के ऊपर मैं क्या कह रहा हूं और मैं किस टाइमलाइन के साथ में कह रहा हूं। कई बार व्यक्ति किसी डील को फाइनलाइज करने के उत्साह के अंदर ऐसे कमिटमेंट कर देता है जिसकी वास्तविक हद के अंदर स्थितियां होती ही नहीं है। वहां से थोड़ी सी सावधानी बरतने की आवश्यकताएं भी आपको रहेंगी। और जो ऋण संबंधी गतिविधियां परेशान कर रही थी, यहां आपको सुधार के संकेत दिखाई देने लगेंगे। मीन राशि, सर्वप्रथम आत्मविश्वास में लगातार आपके लिए वृद्धि का एक सिरा बना हुआ है, उसके अंदर कहीं पर भी चिंता की स्थिति आपके लिए नहीं है। और वहीं गृहस्थ जीवन का सहयोग पूर्णकालिक तौर के ऊपर आपके लिए मौजूद रहने वाला रहेगा। भाग्य का सहयोग और वहीं उसके साथ में आप जोखिम लेने की अपनी क्षमताओं के साथ में भी चल रहे हैं। जब लोग आपको कहें कि नहीं यहाँ नहीं जाना चाहिए, आप अपने अनुभव के साथ में उस ओर बढ़ चलें। सफलता प्राप्त करके लोगों को मुस्कुराकर कहें कि प्रयास करने से ही ऐसी स्थितियां अर्जित होती है। आज ऐसा उदाहरण आप सामने रखने वाले होंगे। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में वृद्धि के सम्यक आयाम आपके लिए लगातार तौर के ऊपर स्थापित होते चले जा रहे हैं। कोई भी दुविधा दूर दूर तक भी आपके लिए यहां पर नहीं है। तो वहीं ये ध्यान रखिएगा कि यात्राएं स्पष्टता के साथ में की जाएं तभी बेहतर है। हम अपने कामकाजी जीवन के अंदर जिस भी क्षेत्र में रुकावटें महसूस कर रहे थे वहां पुनः प्रयास यदि किए जाते हैं तो सफलता के आयाम वहां पर भी आपको मिलते चले जाएंगे। दुविधाओं की स्थितियां नहीं है। संतान पक्ष तकनीक से जुड़ा हुआ कोई भी सलाह योग्य विषय आपके सामने रखता है तो व्यापारिक जीवन में उसको भी अपनाने से आपको हिचकिचाना नहीं चाहिए।
तो ये था 25 नवंबर 2020 का दैनिक rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ में हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।